नमस्कार शिक्षक साथियों NIOS के इस चर्चा सत्र में आप सभी का स्वागत है। मैं डॉक्टर ऋषभ कुमार मिश्र आज आपके साथ बहुवर्गीय शिक्षण में समय प्रबंधन विषय पर चर्चा करने जा रहा हूँ। यदि सामान्य कक्षा शिक्षण की तुलना में कहें तो जहाँ आप अलग अलग समयावधि पर अलग अलग विषय वस्तु और पाठ्य योजना क्रियान्वित करते हैं, वहीं बहुवर्गीय शिक्षण में आपको एक समयावधि विशेष में एक ऐसी पाठ्य योजना द्वारा शिक्षण करना होता है जिससे कम से कम दो भिन्न कक्षा समूहों की अधिगम आवश्यकताएँ संबोधित हों। यह मूल अंतर है जो आपके सम्मुख समस्या रखता है समय प्रबंधन की। सामान्य कक्षा के लिए आपको कक्षा में एक जैसे समूह को एक विषय पढ़ाना है जिसका पाठ्यक्रम सुपरिभाषित है, उससे संबंधित शिक्षण सामग्री आप तैयार करते हैं, कक्षा में उस पाठ को क्रियान्वित करते हैं और उसका आकलन करते हैं। समय प्रबंधन की आवश्यकता पर विचार करने से पूर्व कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को ध्यान में रखने की आवश्यकता है। आप अपनी बहुकक्षा के संदर्भ में क्या दृष्टि रखते हैं? क्या आप बहुकक्षा को समस्यामूलक मान रहे हैं, बोझ मान रहे हैं, या आप इस अभिप्रेरणा से कार्य कर रहे हैं कि इस बहुकक्षा को पढ़ाने के लिए आप कोई न कोई रास्ता खोज लेंगे, एक ऐसा रास्ता जहाँ बच्चों को सीखने का अवसर होगा, आपको पढ़ाने का अवसर होगा और दोनों की गुणवत्ता भी पूर्णतया सुनिश्चित की जाएगी। इस रास्ते पर आगे बढ़ते हुए आप विचारिए, क्या आप अपने कक्षा के विद्यार्थियों की विविधता से परिचित हैं? अर्थात आपकी बहुवर्गीय कक्षा उपलब्धि स्तर में, रुचि में, अभिप्रेरणा में, अधिगम योग्यता में, अधिगम शैली में, अधिगम गति में किस प्रकार से भिन्न है, इसके संज्ञान में रखने की जरूरत है। इसी के समांतर आपको यह भी ध्यान रखने की आवश्यकता है कि जिस समुदाय और परिवेश में विद्यालय है उससे आप कितना परिचित हैं, क्योंकि प्रायः बहुवर्गीय विद्यालय ऐसे समुदायों के बीच स्थित हैं जो हाशिए से आते हैं, जो बिखरे हुए हैं, जहां आवासीय स्वास्थ्य संबंधी स्थितियां ठीक नहीं हैं। हाँ, यह अवश्य है कि जब आप स्थानीय समुदाय से परिचित होंगे तो आप बहुवर्गीय कक्षा का नियोजन और अच्छे तरीके से कर सकते हैं। यह भी ध्यान रखने की आवश्यकता है कि आप स्वयं विद्यार्थियों की आवश्यकताओं के प्रति कितना सचेत हैं। आइए बात करते हैं कि आप अपनी बहुवर्गीय कक्षा में समय का प्रबंधन किस प्रकार से कर सकते हैं। इसके लिए आप तीन साधनों की मदद ले सकते हैं। पीयर लर्निंग और मॉनिटर व्यवस्था, यह सबसे महत्वपूर्ण साधन है। इसके अंतर्गत आप बड़ी कक्षा के विद्यार्थियों को पीयर ट्यूटर या मॉनिटर के रूप में नियुक्त कर सकते हैं, जो कक्षा में शिक्षक जैसी निगरानी करते हैं और कक्षा के संचालन में मदद करते हैं। दूसरा, सामूहिक और वैयक्तिक क्रियाकलाप। आप कई बार कक्षा को वैयक्तिक और सामूहिक कार्य के तालमेल और सामंजस्य से भी पढ़ा सकते हैं। जब आप एक कक्षा में शिक्षण कर रहे हों तो दूसरी कक्षा को सामूहिक कार्य दे सकते हैं।
जब पहली वाली कक्षा को आप कोई व्यक्तिगत क्रियाकलाप दे रहे हैं तो दूसरी कक्षा के साथ उस सामूहिक क्रियाकलाप का अवलोकन कीजिए और उन्हें अगला निर्देश प्रदान कीजिए। इसी तरह स्व अध्ययन सामग्री भी बहुवर्गीय कक्षा में उपयोगी सिद्ध होती है, जो आपको कक्षा के निर्धारित समय में किसी समूह विशेष को संलग्न करने में मदद करती है। अब आप देखेंगे तीन साधनों का मैंने उल्लेख किया, पीयर ट्यूटरिंग, सामूहिक और व्यक्तिगत क्रियाकलाप, तीसरा स्व अध्ययन सामग्री, और इनका संयोजन आप तीन तरीके से कर सकते हैं। विद्यार्थी शिक्षक, जहां आप प्रत्यक्ष शिक्षण कर रहे हैं, विद्यार्थी विद्यार्थी पीयर लर्निंग, विद्यार्थी अध्ययन सामग्री। एक निर्धारित समय में कक्षा में तीन प्रकार की संलग्नताएं हैं। एक जहां शिक्षक प्रत्यक्षता विद्यार्थी से संलग्न हो रहा है, दो जहां पीयर ट्यूटरिंग के रूप में विद्यार्थी विद्यार्थी का मार्गदर्शन कर रहे हैं, तीन जहां विद्यार्थी स्व अध्ययन सामग्री के साथ संलग्न है। अर्थात एक कक्षा का संचालन तीन संलग्नताओं से हो रहा है, तो अब आपको सुविधा है कि आप किसे कैसे पढ़ाएंगे। अगर मैं मान लूं कि आपकी कक्षा की अवधि एक घंटे है और तीन कक्षाएं हैं, कक्षा एक, दो और तीन। शुरू के 20 मिनट कक्षा एक को शिक्षक पढ़ा रहा है, कक्षा दो को मॉनिटर, कक्षा तीन स्व अध्ययन सामग्री में संलग्न है। दूसरे 20 मिनट को कक्षा एक को स्व अध्ययन द्वारा पढ़ाया जा रहा है, कक्षा दो में शिक्षक है, कक्षा तीन में मॉनिटर है और अंतिम के 20 मिनट में कक्षा एक में मॉनिटर है, कक्षा दो को स्व अध्ययन सामग्री दी जा रही, कक्षा तीन में शिक्षक है। इस प्रकार के संयोजन द्वारा आप कक्षा में समय का प्रबंधन कर सकते हैं। एक दूसरा भी तरीका है समय प्रबंधन का, पाठ्यचर्या का थीमेटिक स्वरूप। इसके माध्यम से एक समान विषय को अलग-अलग कठिनाई स्तर पर पढ़ाया जा सकता है। एक सामान्य कक्षा की तरह आप पाठ्य योजना का क्रियान्वयन करते हैं, लेकिन यहाँ कक्षा या योग्यता आधारित समूह अपनी क्षमता के अनुसार अलग-अलग कार्य निष्पादित करते हैं। इस विधि द्वारा कक्षा शिक्षण के लिए आपको अलग-अलग पाठ्यचर्या के बजाय कुछ थीम को पहचानना होगा और इस थीम से दक्षता के अलग-अलग स्तर निकालने होंगे और इन दक्षता के स्तर को कक्षाओं के अनुरूप विभाजित करना होगा। उदाहरण के लिए आपने कक्षा एक, दो, तीन को गणित पढ़ाने के लिए एक मैट्रिक्स दे दी जिसमें गिनतियों का योग क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर दोनों तरीकों से पंद्रह आ रहा है। अब आप इस गिनती के खेल के माध्यम से कक्षा एक के विद्यार्थियों को दो अंक की संख्या बनाने को कह सकते हैं, कक्षा दो के विद्यार्थियों को इन दो अंक की संख्या को बढ़ते क्रम में लिखने को कह सकते हैं, कक्षा तीन के विद्यार्थियों को तीन अंक की संख्या बनाने को कह सकते हैं। यहाँ एक थीम से तीन अलग-अलग दक्षताओं के संवर्धन को आपने एक ही कक्षा में क्रियान्वित किया और अपना समय का प्रभावपूर्ण प्रबंधन भी आपने कर लिया।
समय प्रबंधन के संदर्भ में आप दो निष्कर्ष तक पहुँच सकते हैं। पहला, कक्षा के क्रियाकलाप का नियोजन, कक्षा में दूसरा, कक्षा में दायित्व का वितरण। जब मैं कह रहा हूँ कक्षा में क्रियाकलाप का नियोजन तो आशय यह है कि आपने जो क्रियाकलाप निर्मित किए हैं, वे ही शिक्षक की भूमिका को निभा रहे हैं। शिक्षक कक्षा में उपस्थित है, वह एक समूह विशेष के साथ प्रत्यक्ष शिक्षण कर रहा है, लेकिन अन्य कक्षाओं और अन्य समूहों को उसने ऐसे क्रियाकलाप दिए हैं जो उसे उसी प्रकार से शिक्षण का भागीदार बना रहे हैं जैसे कि वह शिक्षक की उपस्थिति में बनता। आपको यह ध्यान रखना है कि इन क्रियाकलापों में विविधता हो। आप प्रत्यक्ष शिक्षण करें तो आप स्वाध्याय कार्य दें, आप पीयर ट्यूटरिंग करें तो इंडिपेंडेंट प्रोजेक्ट वर्क दें, आप कक्षा में किसी योजना को क्रियान्वित कर रहे हैं तो कई बार सामुदायिक गतिविधियों को भी स्थान दें। इस प्रकार क्रियाकलापों का संयोजन समय के प्रबंधन में मदद करता है। अब जिन क्रियाकलापों को आप कक्षा में क्रियान्वित कर रहे हैं और एक से अधिक कक्षाएँ हैं, वहाँ पर दायित्व का वितरण भी स्पष्ट होना चाहिए कि विद्यार्थी से क्या अपेक्षित है, शिक्षक से क्या अपेक्षित है और वे किस प्रकार से इसे क्रियान्वित करेंगे। आइए हम बात करते हैं समय प्रबंधन की कुछ अन्य युक्तियों के लिए। क्रियाकलाप से के ही संबंध में मैं कहना चाहूँगा, आप तरह तरह के कार्य प्रपत्र बनाएँ। यह तय करें कि कौन कब क्या करेगा और इसकी सहमति विद्यार्थियों से लें। विद्यार्थियों को भी इसकी जानकारी हो। इसे कक्षा में चार्ट या पोस्टर के माध्यम से प्रस्तुत करें। छोटी कक्षाओं के विद्यार्थियों के लिए सचित्र पुस्तकों जैसे संसाधन को कक्षा में रखें। इससे क्या होगा, जब उन्हें स्वाध्याय कार्य सौंपना होगा तो उन्हें इन पुस्तकों को पढ़ने का कार्य सौंपा जा सकता है। इसी प्रकार बड़ी कक्षाओं में स्वतंत्र अध्ययन की प्रवृत्ति विकसित करें, उन्हें कई पाठ्य सहगामी क्रियाओं में संलग्न करें, स्वतंत्र परियोजनाएँ दें। भाषा और गणित की कक्षा को प्रातः काल में ही रखें, इससे विद्यार्थियों का अवधान बना रहता है। समय सारणी को लोचशील रखें, इसके क्रियान्वयन के अनुभवों के आधार पर बदलाव करते रहें। बदलाव का उद्देश्य यह होना चाहिए कि प्रत्येक कक्षा को शिक्षक से प्रत्यक्ष संवाद का अधिकतम मौका मिले। कहीं ऐसा तो नहीं हो रहा है कि एक कक्षा विशेष के साथ आप अधिक समय दे रहे हैं और दूसरी कक्षाएँ पीयर लर्निंग और स्वाध्याय कार्य में अधिक जुड़ी हुई हैं। इस प्रकार के कसौटियों पर आप अपने समय सारणी का मूल्यांकन करते रहें। कुछ विषय ऐसे हैं जिन्हें बहुकक्षा स्वरूप में आसानी के साथ पढ़ाया जा सकता है, जैसे वनस्पतियों का नामकरण और स्थानीय वनस्पतियों का संरक्षण, जल समस्या, राष्ट्रीय त्यौहार और नागरिकता के विषय। इन्हें समुदाय के साथ जोड़कर कक्षा का समय प्रबंधन करते हुए पढ़ाएँ। लेकिन कुछ विषय ऐसे भी होते हैं जिन्हें कक्षावार पढ़ाए जाने की आवश्यकता होती है। आप यह ध्यान रखें कि विषय को इस प्रकार की कैटेगरी में भी बांटें। वे विषय जो सारी कक्षाओं को एक साथ पढ़ाए जा सकते हैं, वे विषय जो कक्षावार पढ़ाए जाने चाहिए और समय सारणी में इसे भी स्थान दें।
छोटी कक्षाओं के विद्यार्थियों की अवधान अवधि कम होती है। उन्हें किसी गतिविधि में लंबे समय तक संलग्न न करें। उनके लिए खेल कूद जैसी गतिविधियों का आयोजन करें ताकि वे जब स्वाध्याय कार्य नहीं कर रहे हैं, प्रत्यक्ष कक्षा शिक्षण में संलग्न नहीं हैं, तो वे खेल कूद आदि में संलग्न रहें। यह भी ध्यान रखें कि दो आसन या क्रमागत कक्षाओं का संयोजन आपको एक सुविधाजनक स्थिति पैदा करता है। इसलिए आप गतिविधियों में एक रूपता रखते हुए कक्षा एक और दो, कक्षा तीन और चार जैसे संयोजनों का निर्माण करें। इससे समय और संसाधन दोनों की बचत होगी। यह ध्यान रखें कि यदि आपकी कक्षा में कोई दिव्यांग विद्यार्थी है तो समय प्रबंधन में उसकी आवश्यकता भी संबोधित हो। वह कहाँ बैठेगा, क्या करेगा, कैसे मॉनिटरिंग होगी, कौन उसका ट्यूटर होगा, कौन उसकी मदद करेगा, इसकी भी विस्तृत रूपरेखा आपको तैयार करनी चाहिए। बहुवर्गीय कक्षा के लिए जिस समय सारणी को आप बना रहे हैं उसे कक्षा के सम्मुख प्रस्तुत करें, विद्यार्थियों को समझाएँ ताकि वे भी इस समय सारणी को अपना सकें। क्योंकि विद्यार्थियों को यदि एकल कक्षा का अनुभव प्राप्त है तो वे इस माइंडसेट से आपके सम्मुख उपस्थित होंगे कि पूरे समय तक चाहे समूह कार्य हो, चाहे खेल हो, चाहे व्याख्यान द्वारा शिक्षण, शिक्षक उनके समूह से जुड़ा है। जबकि बहुवर्गीय शिक्षण में आप लगातार एक कक्षा के समूह से नहीं जुड़ सकते और यह बात समय सारणी में कैसे प्रतिबिंबित हो रही है और उस समय विद्यार्थियों से क्या अपेक्षाएँ हैं, यह विद्यार्थियों को स्पष्ट की जाए और ऐसा माहौल तैयार किया जाए कि वे उसमें सहयोग प्रदान करें। एक उपाय आप और भी कर सकते हैं, एक जाँच सूची का प्रयोग करें और उसके आधार पर आकलन करते रहें कि आपके विद्यालय के संबंध में कौन सी युक्तियाँ सफल हो रही हैं, कौन सी युक्तियों को सुधार किए जाने की जरूरत है या क्या उसमें गैप्स रह गए हैं। यह जाँच सूची आपको अपनी कक्षा को नियोजित करने में मददगार सिद्ध होगी। यह भी ध्यान रखें कि शिल्प, कार्यानुभव और अन्य सामुदायिक गतिविधियाँ केवल पाठ्यसागामी गतिविधियाँ नहीं हैं। पाठ्यचर्या के थीमेटिक अनुकूलन में यदि आप इन्हें स्थान देंगे तो आपके समय प्रबंधन में इनकी भूमिका महत्वपूर्ण हो जाएगी। इन गतिविधियों में विद्यार्थी विषय सीखने के साथ साथ एक साथ मिश्रित समूह में संलग्न होगा और वहाँ पर आपका कार्य अवलोकन करना और उसे मार्गदर्शन प्रदान करना होगा। इसी के समानांतर विद्यालय के वार्षिक, दैनिक और मासिक चक्र में सामुदायिक उत्सव और सांस्कृतिक कार्यक्रमों को विषय से जोड़ते हुए, उनका थीमेटिक अनुकूलन करते हुए कक्षा की नीरसता को तोड़ने का प्रयास करें, विद्यार्थियों को उनमें भागीदारी के लिए प्रोत्साहित करें और समुदाय के संसाधन को अधिगम अनुभव का हिस्सा बनाएँ। यदि आप इन युक्तियों को अपनाते हैं तो बहुवर्गीय कक्षा शिक्षण आपके लिए सरल कार्य हो जाएगा। ध्यान यह रखना है कि बहुवर्गीय कक्षा शिक्षण एक जटिल कार्य नहीं है, एक सरल किंतु नियोजित कार्य है। आपको एक प्रबंधक के रूप में क्रियाकलाप, समय और संसाधन इस ढंग से नियोजित करने हैं कि एक स्थान एक समय पर एक से अधिक कक्षाओं को अधिगम संलग्नताएँ प्रदान की जा सकें। आप मननशील शिक्षक के रूप में यह अवसर अपने विद्यार्थियों को उपलब्ध करा सकते हैं। आशा है कि यह चर्चा आपके लिए लाभकारी सिद्ध होगी। धन्यवाद।